दोस्तों, हिंदू धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करता है। धर्म ग्रंथों में लिखा है कि इंसान के मरने के बाद आत्मा उस शरीर को छोड़कर नए शरीर में प्रवेश करती है। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि पुराना शरीर त्यागने के बाद आत्मा को उसके कर्मों के आधार पर पृथ्वी पर मौजूद चौरासी लाख योनियों में से एक नया शरीर किसी भी योनि में मिल सकता है। आत्मा को अगले जीवन में कैसा शरीर मिलेगा, यह पूरी तरह पिछले जन्मों के कर्मों के ऊपर निर्भर करता है। इसलिए पिछले जन्मों के कर्मों का लेखा जोखा रखना बहुत ही जरूरी है। इस कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए देवताओं में चित्रगुप्त को नियुक्त किया गया है। चित्रगुप्त मनुष्यों एवं समस्त जीवों के पाप पुण्य का लेखा जोखा रखते हैं और यमराज के प्रमुख सहायक हैं। चित्रगुप्त के बनाए हुए हिसाब किताब के आधार पर ही मृत्यु के देवता यमराज आत्माओं को स्वर्ग, नर्क या नए शरीर में भेजते हैं। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके किन कर्मों के कारण कौन सा जन्म मिलेगा और भगवान इसका निर्धारण कैसे करते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम में। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री नारायण लिखकर परमात्मा को अपना आभार व्यक्त करें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार व्यक्ति को स्वर्ग और नर्क उसके कर्मों के हिसाब से मिलता है। गरुड़ पुराण में यह बताया गया है कि कर्मों के आधार पर अगले जन्म में व्यक्ति किस रूप में जन्म लेगा, उसका निर्धारण कैसे किया जाता है। मनुष्य के कर्मों का लेखा जोखा का दायित्व चित्रगुप्त को मिला है। चित्रगुप्त यमराज के सचिव हैं, जो हमारे आपके हर कर्मों का हिसाब रखते हैं। जब किसी प्राणी की मृत्यु होती है, तब यमराज के दूत उस व्यक्ति की आत्मा को पकड़कर सबसे पहले चित्रगुप्त के सामने प्रस्तुत करते हैं। चित्रगुप्त जीवात्मा को उनके कर्मों का पूरा ब्यौरा देते हैं। इसके बाद एक दूसरे कक्ष में आत्मा को ले जाया जाता है। इस कमरे को यमराज की कचहरी कहा जाता है। यहाँ पर यमराज आत्मा के कर्मों को सुनकर उसके अनुसार अपना फैसला सुनाते हैं। यमराज का फैसला आने के बाद यमदूत आत्मा को विभिन्न द्वारों से स्वर्ग या नर्क में ले जाते हैं। अपने कर्मों के अनुसार स्वर्ग या नर्क में समय बिताकर मनुष्य को अलग अलग योनियों में जन्म मिलता है। दोस्तों, किस पाप कर्म से कौन सी योनि में जन्म मिलेगा, यह जानने से पहले आइए समझते हैं कि आखिर देव योनि या मनुष्य योनि में जन्म कब मिलता है।
दोस्तों, प्रत्येक आत्मा की तीन गतियां होती हैं, ऊर्ध्व गति, स्थिर गति और अधोगति। यदि कोई व्यक्ति मरकर ऊर्ध्व गति को प्राप्त होता है तो उसकी आत्मा देवलोक को गमन करती है। स्थिर गति का अर्थ है कि वह फिर से मनुष्य के शरीर में जन्म लेगा। अधोगति का अर्थ है कि मनुष्य योनि से नीचे गिरकर किसी पशु योनि में जन्म मिलना। यदि उसकी गिरावट और भी अधिक है तो उसे और भी नीचे की योनि जैसे कीड़े मकोड़ों या समुद्र में रहने वाले जीव आदि के रूप में जीवन मिलेगा। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि भगवान अगले जन्म का फैसला किन कर्मों के आधार पर करते हैं। दोस्तों, छल करना पाप माना गया है। गरुड़ पुराण के अनुसार अपने मित्रों या बंधु बांधवों से छल करने वाला मनुष्य मरने के बाद नरक जाता है। साथ ही उसका अगला जन्म एक गिद्ध योनि में होता है जो सड़े गले जानवरों का मांस खाकर जीवित रहते हैं। इससे भी बड़ा पाप है ब्रह्म हत्या। Sanatan Dharm में ब्राह्मण को भगवान के सबसे नजदीक बताया गया है। शास्त्रों में भी साफ साफ कहा गया है कि यदि कोई मनुष्य भूल से भी किसी ब्राह्मण की हत्या कर देता है तो उसे ब्रह्म हत्या का पाप लगता है। ऐसे कार्य में साथ देने वाले मनुष्यों को भी कुंभीपाक नाम के नरक की यातना सहनी पड़ती है। गरुड़ पुराण के धर्म कांड में विस्तार से बताया गया है कि जो पापी व्यक्ति ब्राह्मण या कर्म से पूजनीय लोगों की हत्या करते हैं, उन्हें अश्व और ऊंट की योनि में जन्म लेना पड़ता है, जबकि घर का सामान चोरी करने वाला या दूसरों का पैसा लूटने वाला अपस्मार रोग से ग्रस्त होता है। इसके अलावा जो व्यक्ति किसी के वस्त्रों की चोरी करता है, उसे अगले जन्म में तोता के शरीर में जन्म मिलता है। सुगंधित पदार्थों की चोरी करने वाला व्यक्ति छछूंदर के रूप में जन्म लेता है। जो इंसान अपनी धर्मपत्नी को अकारण ही छोड़ देता है, वो अगले जन्म में गंडमाल नाम के महारोग से पीड़ित रहता है। गरुड़ पुराण में उल्लेख है कि दूसरे की पत्नी से संबंध बनाने वाले व्यक्ति को घोर नरक में जगह मिलती है। फिर वहां उसे पहले भेड़िया, फिर कुत्ता, फिर गिद्ध, फिर सियार, फिर सांप, फिर कछुआ और आखिर में बगुला की योनि प्राप्त होती है। इन सब जन्मों के पूरे होने के बाद ही उसे मनुष्य योनि मिलती है। दोस्तों, घर के बड़े बुजुर्गों को सताने वाला व्यक्ति मरने के बाद सौ से अधिक सालों के लिए कछुए की योनि में जन्म लेता है। देवताओं और पितरों को संतुष्ट किए बिना मरने वाला व्यक्ति सौ वर्षों तक कौवा की योनि में रहता है। इसलिए कहा जाता है कि श्राद्ध कराते समय कौवे को अवश्य भोजन कराएं ताकि आपके पितृ संतुष्ट हो जाएं, लेकिन अगर यह ना किया जाए तो अगला जन्म कौवे के रूप में ही मिलता है। उसके बाद मुर्गा और फिर एक महीने के लिए सांप की योनि में रहने के बाद ही उसके पापों का अंत होता है और उसे मनुष्य के रूप में जन्म मिलता है। दोस्तों, कई बुद्धिजीवियों का प्रश्न होता है कि आखिर किन्नर योनि में जन्म किस पाप कर्म से होता है।
दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किन्नरों और अन्य जाति के लोगों का मजाक उड़ाते हैं और उन्हें हीन दृष्टि से देखते हैं। शास्त्रों के अनुसार ऐसे लोगों को अगला जन्म एक किन्नर के रूप में मिलता है और उन्हें भी ऐसे ही अपमान सहना पड़ता है। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति किसी का कत्ल कर देता है तो ऐसे जघन्य अपराध करने वाले को अगले जन्म में गधे की योनि में जन्म मिलता है। लेकिन अगर वो जिस शस्त्र से हत्या करता है उसी से उसकी भी हत्या हो जाए तो उसे मृग योनि मिलती है। इसके बाद वो मछली, फिर कुत्ता और फिर बाघ बनता है। इन योनियों में जन्म लेकर अंत में वो मनुष्य योनि में जन्म लेता है। कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने से बड़ों का अपमान करते हैं उन्हें कौंच नाम के पक्षी के रूप में जन्म लेना पड़ता है। उसके बाद वो हिरन की योनि में जन्म लेता है, फिर जाकर उसे मनुष्य योनि की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जो इंसान प्रचुर होते हुए भी दूसरों के मांगने पर भोजन नहीं देता और अकेले भोजन करता है, वो अगले जन्म में संतानहीन रह जाता है। वहीं जो मनुष्य फल चुराता है वह बंदर की योनि में जन्म लेता है। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जो लोग महिलाओं का शारीरिक शोषण करते हैं या उनका शोषण करवाते हैं, उन्हें अगले जन्म में भयंकर बीमारियों से पीड़ित होना पड़ता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार किसी स्त्री की हत्या या उसका गर्भपात कराने वाले व्यक्ति को नरक में दर्दनाक पीड़ाओं को झेलना पड़ता है, जिसके बाद उसे चंडाल योनि में जन्म मिलता है। दोस्तों, महर्षि वेदव्यास ने भी बताया है कि जो व्यक्ति हमेशा दूसरों की मदद करता है, पशु पक्षी और दूसरे जीवों पर दया करता है, जरूरतमंदों की सहायता करता है और बिना किसी स्वार्थ के अपनी मेहनत से कमाए पैसों का प्रयोग धार्मिक कार्यों में करता है, तो ऐसे व्यक्ति को जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिल जाती है और उन्हें भगवान विष्णु अपने धाम में स्थान देते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि भाग्य का लिखा कभी नहीं टलता? जो आपके भाग्य में लिखा है वो तो होना ही है। लाखों जतन करके भी आप उसे बदल नहीं सकते। आइए इसको जाने एक पंडित और यमदूत की कहानी के जरिए। एक गांव में एक बहुत ही ज्ञानी पंडित रहता था। वहां से कई मील दूर एक दूसरे गांव में उसका एक बहुत ही पुराना मित्र रहता था, जो कि बचपन से ही गूंगा और पैर से अपाहिज था, परंतु वह पंडित का बहुत ही अच्छा मित्र था। एक दिन पंडित को अपने मित्र की याद आई और वह उससे मिलने के लिए निकल पड़ा। पंडित अकेला ही चला जा रहा था कि तभी रास्ते में उसे एक व्यक्ति मिला।
वो व्यक्ति पंडित के साथ चलने लगा। पंडित को लगा कि चलो एक से भले दो, रास्ता बात करते हुए अच्छे से कट जाएगा। पंडित ने उस व्यक्ति से उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम महाकाल बताया। नाम सुनकर पंडित को थोड़ा अटपटा लगा, परंतु किसी के नाम को लेकर कोई सवाल पूछना पंडित को उचित नहीं लगा। चलते चलते रास्ते में एक गांव आया। उस व्यक्ति ने पंडित से बोला कि तुम आगे चलो, मुझे गांव में कुछ काम है, मैं वह काम पूरा करके तुम्हें आगे मिलता हूं। ऐसा कहकर वह व्यक्ति उस गांव में चला गया। थोड़ी ही देर में उस गांव में खबर फैली कि एक बच्चे की नदी में डूबने से मृत्यु हो गई। जैसे ही यह खबर फैली, उसके तुरंत बाद वह व्यक्ति पंडित के पास आ गया और फिर से साथ चलने लगा। फिर थोड़ी दूर चलकर एक और गांव मिला। पंडित को भूख लग रही थी। वह एक पेड़ के नीचे बैठा और कुछ खाने लगा। तभी उस व्यक्ति ने कहा कि इस गांव में भी मुझे कुछ काम है, जब तक तुम फल खा रहे हो तब तक मैं काम करके आता हूं। ऐसा कहकर वह फिर चला गया। उसके जाने के कुछ देर बाद गांव में खबर फैली कि एक औरत की सांप काटने से मृत्यु हो गई। जैसे ही यह खबर फैली वैसे ही वह व्यक्ति पंडित के पास फिर से आ गया। वे दोनों फिर से चलने लगे। चलते चलते रात हो गई थी। पंडित ने बोला कि अगले गांव में किसी मंदिर में रुककर रात बिताएंगे और फिर सुबह आगे की यात्रा तय करेंगे। दोनों पास के गांव के एक मंदिर में रुके। तभी उस व्यक्ति ने पंडित से कहा कि तुम आराम करो, मैं कुछ काम करके वापस आता हूं। पंडित आराम करने लगा। तभी खबर फैली कि गांव के कुछ घरों में आग लग गई और आग इतनी भीषण थी कि कई सारे लोग उसकी चपेट में आकर मर गए। इस घटना के घटने के तुरंत बाद वह व्यक्ति फिर से पंडित के पास आ गया। अब पंडित को कुछ गड़बड़ लगने लगी। पंडित ने सोचा कि महाकाल जब भी कोई काम करने जाता है वहां कुछ न कुछ अनहोनी जरूर होती है। परंतु पंडित ने रात में उससे कुछ नहीं कहा। सुबह दोनों अपने गंतव्य के लिए फिर से चल पड़े। पंडित के मन में पिछले दिन की सारी घटना चल रही थी। पंडित ने महाकाल से पूछ ही लिया कि तुम जहां भी जाते हो वहां कुछ ना कुछ अनहोनी जरूर हो जाती है, ऐसा क्यों? महाकाल ने जवाब दिया कि वह एक यमदूत है और जिस किसी की भी आयु समाप्त हो जाती है वह उनके प्राण हरण करने आता है। पंडित ने इस बात पर आशंका जताते हुए कहा कि यदि तुम सचमुच यमदूत हो तो बताओ कि अगली मृत्यु किसकी होने वाली है।
महाकाल ने जवाब दिया कि अगली मृत्यु तुम्हारे उसी मित्र की होने वाली है जिससे तुम मिलने जा रहे हो, और उसकी मृत्यु तुम्हारी वजह से ही होगी। यह सुनकर पंडित घबराया और सोचा कि यदि यह सच में यमदूत है तो इसकी बात सच होगी, इसलिए अच्छा यही होगा कि वह अपने मित्र से मिले बिना ही वापस लौट जाए। कम से कम वह तो अपने मित्र के मृत्यु का कारण नहीं बनेगा। तभी महाकाल बोला कि तुम जो सोच रहे हो उससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि यह नीति है और नीति को कोई नहीं टाल सकता। अब पंडित को यकीन हो गया था कि उसके मन की बात जान लेने वाला कोई साधारण मनुष्य नहीं हो सकता, बल्कि यह सच में यमदूत ही है। फिर भी पंडित ने निर्णय लिया कि वह अपने मित्र से मिले बगैर ही वापस चला जाएगा। ऐसा सोचकर वह वापस मुड़ा और अपने गांव की तरफ चलने लगा। परंतु पंडित के मित्र ने उसे देख लिया था और उसे यह बिल्कुल समझ नहीं आया कि पंडित यहां तक आकर भी बिना उससे मिले वापस क्यों जा रहा है। बचपन से ही गूंगा होने के कारण वह पंडित को पीछे से आवाज देकर बुला ना सका। वह पंडित के पीछे पीछे भागने लगा, परंतु अपाहिज होने के कारण वह पंडित तक पहुंच नहीं पा रहा था। काफी दूर चलने के बाद पंडित को प्यास लगी और वो एक नदी के पास रुककर पानी पीने लगा और थोड़ा आराम करने लगा। तभी उसने देखा कि उसका मित्र अपनी पूरी ताकत लगाकर एक पैर से किसी तरह भागता हुआ बड़ी तेजी से उसकी तरफ आ रहा है। वह हैरान हो गया और अपने मित्र की तरफ बढ़ा। दोनों एक दूसरे के पास पहुंचे ही थे कि तभी पंडित का मित्र जमीन पर गिरा और मर गया। पंडित को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तभी पंडित के मित्र के प्राण को ले जाने वहां महाकाल आ गया। पंडित ने महाकाल से पूछा कि ऐसा कैसे हुआ। तब महाकाल ने पंडित को बताया कि तुम्हारे मित्र ने तुम्हें वापस जाते देख लिया था और वहीं से वह तुम्हारे पीछे पीछे भागता हुआ आ रहा था। उम्र हो जाने के कारण तुम्हारा मित्र इतना कष्ट सह नहीं पाया और हृदयघात से उसकी मृत्यु हो गई। इस तरह से अपने मित्र की मृत्यु का कारण तुम खुद ही बने। पंडित बहुत दुखी हो गया। फिर अपने आप को समझाया कि मृत्यु तो सभी की तय है। जो भी इस संसार में आया है उसे एक ना एक दिन जाना ही है।
तभी पंडित के मन में एक सवाल उठा और उसने महाकाल से पूछा, क्या तुम बता सकते हो कि मेरी मृत्यु कब होगी? महाकाल ने कहा कि किसी भी सामान्य जीव के लिए यह जानना उपयुक्त नहीं है, परंतु क्योंकि तुम ज्ञानी हो और तुम यह भी समझते हो कि हर किसी की मृत्यु तय है, इसलिए मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि तुम अपनी मृत्यु के बारे में जानकर दुखी नहीं होगे। ऐसा कहकर महाकाल ने पंडित को बताया कि तुम्हारी मृत्यु आज से छह महीने बाद आज ही के दिन किसी दूसरे राज्य में फांसी लगने से होगी। और सबसे आश्चर्य की बात यह है कि तुम खुशी खुशी फांसी को स्वीकार कर लोगे। यह कहकर महाकाल वहां से चला गया। पंडित ने पास के गांव वालों के साथ मिलकर अपने मित्र का अंतिम संस्कार किया और अपने गांव की तरफ चल पड़ा। हालांकि पंडित ज्ञानी था, परंतु अपने मृत्यु की बात जानकर कोई भी व्यक्ति व्यथित होगा तो पंडित भी थोड़ा परेशान था। पंडित ने सोचा कि उसे यह बात राजा को बतानी चाहिए, क्योंकि पंडित विद्वान था, इसलिए उसके राज्य का राजा भी पंडित को जानता था। पंडित को पूर्ण विश्वास था कि राजा और उसके मंत्री मिलकर कोई न कोई तरीका जरूर निकाल लेंगे। पंडित ने राजा को सब कुछ बताया। राजा ने अपने मंत्रियों से परामर्श किया। मंत्रियों ने बोला कि महाकाल के मुताबिक पंडित की मृत्यु किसी दूसरे राज्य में फांसी लगने से होगी। यदि पंडित अपने राज्य से कहीं बाहर ही ना जाए तो इससे बच सकता है। राजा और पंडित को यह सुझाव सही लगा। पंडित ने मंत्रियों की बात मान तो ली, परंतु उसे महाकाल की एक बात बार बार याद आती रही कि नियति को नहीं टाला जा सकता। इस वजह से पंडित हर समय डरा सहमा रहता था। डर के कारण उसे ढंग से नींद भी नहीं आती थी। धीरे धीरे समय बीतता गया और पंडित की मृत्यु का समय नजदीक आता गया। ठीक से नींद ना पूरी होने की वजह से पंडित को नींद में चलने की बीमारी लग चुकी थी। जिस दिन पंडित की मृत्यु होनी थी, उसके एक दिन पहले पंडित नींद में चलकर राजा के सबसे तेज घोड़े पर सवार होकर दूसरे राज्य में पहुंच गया। और वो न सिर्फ दूसरे राज्य में पहुंचा, बल्कि दूसरे राज्य के राजा के महल के अंदर चला गया। रात्रि की अंतिम पहर होने के कारण सारे सिपाही नींद में थे और इस तरह पंडित राजा के शयन कक्ष में पहुंच गया और जहां राजा और रानी सोए थे वहां सो गया।
सुबह हुई और जब उस राजा ने पंडित को रानी के बगल सोया पाया तो बहुत क्रोधित हुआ। पंडित को गिरफ्तार कर लिया गया और दरबार में पेश किया गया। पंडित को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। उसे पता ही नहीं चला कि उसे नींद में चलने की बीमारी कब लग चुकी थी। जैसे ही पंडित को दरबार में पेश किया गया, राजा ने उसे फांसी की सजा सुना दी। परंतु पंडित ने एक बार राजा से उसकी बात सुनने की गुहार की। राजा पंडित की बात सुनने को तैयार हो गया। तब पंडित ने सारा हाल कह सुनाया। किसी को भी इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था। तो पंडित ने कहा कि आप खुद सोचिए राजन कि मैं आपकी शयन कक्ष तक पहुंच गया और आपके पहरेदारों ने मुझे रोका भी नहीं। कोई भी साधारण व्यक्ति राजा के शयन कक्ष तक कैसे पहुंच सकता है और राजा की उपस्थिति में रानी के बगल कैसे सो सकता है? राजा को पंडित की बात सही लगी। राजा ने सिपाहियों को भेजकर पंडित के राजा से पता करवाया तो बात की पुष्टि हुई। परंतु दूसरे राज्य के राजा ने पंडित को पहले ही फांसी की सजा सुना दी थी। तो अगर पंडित को फांसी नहीं दी गई तो राजा के कथन का अपमान होगा और अगर फांसी दी गई तो पंडित की बिना वजह ही मृत्यु होगी। इस बात पर राजा के मंत्री ने बोला कि महाराज, पंडित को एक कच्चे सूत के धागे से फांसी लगवा दीजिए। इस तरह से आपके कथन का मान भी रह जाएगा और पंडित की मृत्यु भी नहीं होगी। राजा को यह सुझाव पसंद आया और पंडित भी बहुत खुश था कि वह मृत्यु से बच गया। पंडित के लिए कच्चे धागे के सूत का फंदा बनाया गया। नियमानुसार पंडित को फांसी पर चढ़ाया जाने लगा। सभी खुश थे कि इस तरह से राजा की बात का मान भी रह जाएगा और पंडित भी बच जाएगा। पंडित को भी पूर्ण विश्वास था कि उसने मृत्यु को टाल दिया है, इसलिए वह खुशी खुशी फांसी पर चढ़ने लगा, जैसा कि महाकाल ने कहा था। जैसे ही पंडित को फांसी दी गई, सूत का धागा तो टूट गया, परंतु उस धागे से पंडित के गले की एक नस कट गई। पंडित जमीन पर गिर गया और उसकी मृत्यु हो गई। किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था कि सूत के धागे से किसी की मृत्यु कैसे हो सकती है, परंतु यह तो हो चुका था। नीति ने अपना काम कर दिया था और पंडित की मृत्यु हो चुकी थी। हम कुछ भी कर ले, भाग्य का लिखा कभी नहीं मिटा सकते, इसलिए किसी को भी ईश्वर ने भविष्य जानने की क्षमता नहीं दी है।
आप खुद ही सोचिए कि यदि उस पंडित को अपना भविष्य नहीं पता होता तो अपना जीवन अच्छे से व्यतीत करता, ना कि डर डर कर।
दोस्तों, आपने देखा होगा कि हिंदू धर्म में जब किसी की मृत्यु होती है तो उसकी तेरहवीं मनाई जाती है। ऐसी मान्यता है कि इन तेरह दिनों के कर्मकांडों से मृतक की आत्मा को मुक्ति मिलती है। तो आइए जानते हैं कि व्यक्ति की मृत्यु के बाद आत्मा क्या करती है। तेरह दिन तक जो कर्मकांड किए जाते हैं उनसे मृतक की आत्मा को क्या-क्या लाभ मिलता है और यदि यह कर्मकांड न किए जाएं तो आत्मा का क्या होता है। इसके साथ ही हम यह भी जानेंगे कि शरीर छोड़ने के तेरह दिन बाद तक आत्मा कैसे रहती है, किस स्थान पर जाती है और तेरह दिन के बाद आत्मा के साथ क्या होता है और जिन लोगों की अकाल मृत्यु होती है उनकी मुक्ति के लिए क्या किया जाता है। दोस्तों, गरुड़ पुराण में बताया गया है कि मृत्यु के बाद आत्मा तेरह दिनों तक उसी जगह पर रहती है जहां उसने शरीर का त्याग किया होता है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार शरीर में मौजूद आत्मा कभी नष्ट नहीं होती। वह कुछ समय तक एक शरीर में रहती है और सही समय आने पर उसे छोड़कर दूसरा शरीर धारण करती है। मृत्यु के तुरंत बाद जीवात्मा को अजीबोगरीब अनुभवों से होकर गुजरना पड़ता है जो आत्मा के लिए दुखद और कष्टदायी होते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार मृत्यु के बाद आत्मा शरीर से निकलकर कुछ देर तक अचेत अवस्था में रहती है, लेकिन कुछ ही पल में आत्मा सचेत हो उठकर खड़ी हो जाती है। वर्षों तक उस शरीर में रहने के कारण आत्मा को शरीर से मोह बना रहता है। आत्मा कोशिश करती है कि वो फिर से अपने शरीर में प्रवेश कर जाए, लेकिन यम के दूत उसे शरीर में प्रवेश नहीं करने देते। दुखी होकर आत्मा कभी अपने मृत शरीर को देखती है तो कभी अपने संबंधियों को देखकर उनसे बात करना चाहती है, लेकिन कोई भी उसकी आवाज सुन नहीं पाता। धीरे धीरे व्यक्ति की आत्मा यह स्वीकार कर लेती है कि अब मृत्युलोक से जाने का वक्त हो चुका है। जब दाह संस्कार की क्रिया पूरा कर मृतक के परिजन शरीर को त्याग देते हैं, तब जाकर आत्मा का मोह कमजोर होता है और वो मृत्यु लोक से विदा होने के लिए तैयार हो जाती है। दोस्तों, गरुड़ पुराण में यह लिखा है कि मृत्यु के तुरंत बाद यमदूत आत्मा को लेकर यमलोक जाते हैं और कुछ प्रहर के बाद ही वापस मृत्युलोक में छोड़ जाते हैं। तेरह दिन तक आत्मा अपने परिजनों के आसपास इसी मृत्युलोक में रहती है। जिस स्थान से लगाव होता है वहां भटकती रहती है और तेरह दिन बाद यमदूत उसे यमलोक के मार्ग पर ले जाते हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों में मृत व्यक्ति को पिंडदान करने का विधान है। गरुड़ पुराण के अनुसार मृत्यु के बाद नौ दिनों तक जो पिंडदान किए जाते हैं उससे मृत आत्मा के विभिन्न अंगों का निर्माण होता है और दसवें दिन के पिंडदान से बल की प्राप्ति होती है। मृतक का स्थूल शरीर जलकर खत्म हो चुका होता है। शरीर जल जाने पर आत्मा प्रेत योनि में रहती है। तेरह दिनों तक अर्पण किए जाने वाले पिंडदान से प्रेत बन चुकी आत्मा को फिर से एक हाथ लंबा शरीर प्राप्त होता है।
इसी शरीर के द्वारा आत्मा यमलोक के रास्ते में अपने जीवन में किए गए शुभ और अशुभ कर्मों के फल को भोगती है। पिंडदान से आत्मा को बल मिलता है और वो अपने पैरों पर चलकर मृत्युलोक से यमलोक तक की यात्रा पूरी करती है। मृतक के परिजनों द्वारा जो पिंडदान किए जाते हैं वो ही मृतात्मा को भोजन के रूप में प्राप्त होता है। गरुड़ पुराण में स्पष्ट लिखा है कि जिस मृतक के नाम से पिंडदान नहीं किया जाता उसे प्रेत योनि में ही रहना पड़ता है। उसी प्रेत योनि में वह कई वर्षों तक निर्जन वन में दुखी होकर इधर उधर घूमता रहता है, उनका उद्धार नहीं होता। इसलिए मृतक की आत्मा की शांति के लिए पिंडदान बहुत जरूरी माना गया है। जिन व्यक्तियों की अकाल मृत्यु होती है, गरुड़ पुराण में उनकी आत्मा की शांति के लिए भी उनके निमित्त पिंडदान करने के लिए कहा गया है। यदि मृतक का शरीर उपलब्ध ना हो परंतु उसकी मृत्यु निश्चित हो चुकी हो, तब भी उसके निमित्त पिंडदान करने का विधान है। यजुर्वेद में कहा गया है कि शरीर छोड़ने के पश्चात जिन्होंने तप और ध्यान किया है वे देवलोक चले जाते हैं। कुछ सत्कर्म करने वाले भक्तजन स्वर्ग चले जाते हैं। स्वर्ग में वह देव बनकर अपने पुण्यों को तब तक भोगते हैं जब तक उनके पुण्य समाप्त न हो जाएं। राक्षसी कर्म करने वाले कुछ प्रेतयोनि में अनंत काल तक भटकते रहते हैं और कुछ फिर से धरती पर जन्म ले लेते हैं। जन्म लेने वालों में भी जरूरी नहीं कि वे मनुष्य योनि में ही जन्म लें। इससे पूर्व ये सभी पितृलोक में रहते हैं, वहीं पर उनका न्याय होता है।
दोस्तों, इस पूरी जानकारी का सार यह है कि मृत व्यक्ति की आत्मा शरीर छोड़ने के तुरंत बाद पहले यमलोक जाती है और सिर्फ कुछ प्रहर बाद अपने मृत शरीर के पास वापस आ जाती है। इसके बाद पूरे तेरह दिन तक इस मृत्युलोक में रहती है। तेरह दिन के बाद आत्मा फिर से यात्रा शुरू करती है। यात्रा शुरू करते समय तीन अलग अलग मार्ग होते हैं। एक मार्ग स्वर्ग ले जाता है, दूसरा नर्क और तीसरा पितृलोक के लिए है। व्यक्ति के कर्म के अनुसार देवदूत इन मार्गों पर आत्मा को ले जाते हैं। आत्मा की गति के बारे में आपके क्या विचार हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको हमारी यह कोशिश पसंद आई होगी। अगर हमारा प्रयास सफल रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब करें। सर्वे शुभम भवतु। आइए मिलते हैं अगली वीडियो में।